किसान भाइयों, आज की वीडियो के माध्यम से हम आपको बतलाएंगे began mai lagne wali sundi के बारे में। देखिए, began mai lagne wali sundi बहुत ही गंभीर समस्या है। इसकी खास बात ये होती है कि ना तो ये प्लांट के ऊपर होती है ना फल के ऊपर होती है। ये जो आपको मिलेगी तने के अंदर मिलेगी या फ्रूट जो हमारा फल होता है उसके अंदर मिलेगी। ये गुलाबी रंग की इल्ली होती है जो कि काफ़ी ख़तरनाक होती है। इसको हम तना छेदक या फल छेदक कीट भी यहाँ पर बोलते हैं। तो इसको किस प्रकार से ख़त्म करें वो ही आज मैं बताऊंगा। कौन सी दवाई का प्रयोग कर सकते हैं वो भी बताऊंगा। किस तरीके से आपको दवाई का यूज़ करना है ये बताने वाला हूँ। दवाई किस प्रकार काम करती है ये भी इस वीडियो के माध्यम से आपको बतलाने वाला हूँ। तो उससे पहले हमें ये समझना पड़ा है कि हमारे खेत में आता क्यों है और सबसे ज़्यादा समस्या का सबब आज की डेट में ये बना हुआ है, क्यों ये आसानी से नहीं जाता। तो इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है। तो किसान भाई, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो के एंड तक देखना, तभी आप पूरी जानकारी समझ पाएंगे। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि इस तरीके की वीडियो की नोटिफिकेशन और भी आपके पास पहुंच सकें। तो किसान भाई, जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं अपने बैंगन के प्लॉट में ही पहले आप, मैं अपने प्लॉट का यहाँ पर आपको लैब डेमो दिखाऊंगा, उसके बारे में फिर दवाई में आपको पूरी बताऊंगा किस तरीके से यहाँ पर आपको दवाई का यूज़ करना है। चलिए आपको पहले अपने प्लॉट का यहाँ पर लाइव डेमो दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बारी बारी की दवाई का यूज़ जो बताने वाला हूँ, किस तरीके से यहाँ पर आपको दवाई का प्रयोग करना है और कौन कौन सी सावधानी आपको यहाँ पर रखनी पड़ सकती है। देखिए किसान साथी, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमें अपने बैंगनी प्लॉट में हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको किसी भी तरीके का किसी प्लांट के अंदर यहाँ पर एक भी आपको डाली यहाँ पर गिरी हुई नहीं मिलेगी, ना ही यहाँ पर आपको कोई भी तना छेदक कीट देखने को मिल सकता है। अगर आप मैं देखिए आपको बैंगनी क्वालिटी दिखाऊँ तो वो भी आप यहाँ पर देखते हैं काफ़ी अच्छी प्लांट की जो एक्यूरेसी है, क्वालिटी किसी भी तरीके का यहाँ पर देखिए ना ही पत्ते के अंदर कोई पीलापन है और ना ही पत्ते के अंदर कोई सुकड़ापन है, यानी किस तरीके की कोई समस्या यहाँ पर आपको प्लॉट में देखने को नहीं मिलेगी इस समय। तो देखिए वो दवाई कौन सी है, किस तरीके से आपको यूज़ करनी है, तो वो मैं आपको पूरा इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना किसान साथियों, तभी जो है आप जानकारी पूरी यहाँ पर समझ पाएंगे। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि भैया तना छेदक फल छेदक कीट आता क्यों है, ये तने के अंदर ही क्यों लगता है, बाहर क्यों नहीं लगता। और दूसरी बात जो है इसकी सुंडी होती है वो गुलाबी रंग की इल्ली जो होती है वो काफ़ी ख़तरनाक क्यों होती है, आसानी से किसी दवाई से क्यों ख़त्म नहीं होती, वो भी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बतलाने वाला हूँ। और देखिए होता क्या है, इसमें सुंडी लगने का सबसे बड़ा कारण जो होता है वो एक तरीके की फ्लाई होती है। फ्लाई क्या करती है, पत्तों के नीचे सतह पर अंडे देती है। अंडे देने के बाद होता क्या है कि उसके जो अंडे से क्या होता है, लार्वा उत्पन्न होता है। लार्वा अंदर होने के बाद उससे क्या होता है, बच्चे निकलते हैं। और बच्चे क्या होता है वो यहाँ पर जहाँ पर ये हमारी जो कोमल जगह होती है, डालियाँ या फिर हमारे फल होते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कभी भी जो हमारा तना छेदक कीट होता है वो यहाँ पर जो टाइट डालियाँ होती हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टाइट जगह होती है तो इसलिए वो यहाँ पर एंटर नहीं कर पाता। इसलिए वो क्या होता है, वो आपका यहाँ पर जो कोमल जगह होती है तने, यानी जो आपकी कोमल गोब होती है यहाँ पर लग सकता है या फिर आपका फ्रूट के अंदर लगता है। क्योंकि जैसे मैंने बताया कि फ्लाई होती है वो अंडे देती है, अंडे देने के बाद उससे लार्वा उत्पन्न होता है। लार्वा निकलने के बाद वहाँ से जो तना छेदक फल छेदक कीट होता है या फिर हमारी began ki sundi होती है वो उत्पन्न हो जाती है। और वो कहीं ना कहीं से कोमल जगह देख के या तो यहाँ पर डालियों में एंटर कर जाती है या फिर आपकी फल के अंदर यहाँ पर एंटर कर जाती है।
तो सबसे पहले जो इसकी वाहक होती है मक्खी, हमें उसको ख़त्म करना होता है फ्लाई को। उसके बाद में हमें जो सुंडी होती है गुलाबी रंग की इल्ली, उसको ख़त्म करना होता है। तभी जो है हम इस रोग पर बिल्कुल छुटकारा पा सकते हैं और इस रोग से बिल्कुल मुक्ति यहाँ पर पा सकते हैं। तो देख, आप मेरे खेत में देखते हैं, मैं चलिए आपको और भी दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको किसी भी प्लांट के अंदर एक भी डाली गिरी हुई नहीं मिलेगी, कोई शिकायत यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो देखिए, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है began ki kheti के अलावा पंद्रह बीस साल से मैं began ki kheti कर रहा हूँ, तो मुझे तो आज तक कोई समस्या began ki kheti में आई नहीं है। और जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं, अभी जो है अभी काफ़ी बारिश हुई थी जिसकी वजह से हमारे खेतों में नुकसान हो गया था, लेकिन अब दोबारा से यहाँ पर माल आना स्टार्ट हो गया। फ्लोर फ्लावरिंग देख आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी यहाँ पर होनी स्टार्ट हो गई है। और किसान भाई देखिए, यहाँ पर एक चीज़ आपको और समझनी होगी, अगर आपकी खेती में सुंडी है या फिर तना छेदक कीट है या फिर फल छेदक कीट है, तो आप ये मान के चलिए आपकी खेती में ना ही बैगन आएगा और ना ही आपके प्लांट की ग्रोथ बढ़ेगी। क्यों नहीं बढ़ेगी मैं आपको बताता हूँ। देखिए, अगर आपकी ये डाली यहाँ से गिर जाएगी तो मान के चलिए इसकी ग्रोथ जो है यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी, तो आपकी ग्रोथ तो ये ख़त्म हो गई। दूसरी बात, जो इस पर बैगन आने वाला था, इस पर जो बैगन आने वाला था वो भी यहाँ पर आना बंद हो जाएगा। तो जिस खेती में तना छेदक या फल छेदक कीट होगा, आपने देखा होगा खुद उसके अंदर, उसके खेत के अंदर आपको माल बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी दवाई आपको कैसे प्रयोग करनी है और किस तरीके से आप रोग मुक्ति पा सकते हैं। और किसान भाई देखो, उस दवाई का नाम जो है हिटसेल है, जो कि सुमोटोमो कंपनी की आती है। आप हिटसेल भी ले सकते हैं या फिर उसके स्थान पर अगर आपको वो ना मिले तो आप यहाँ पर प्रोफेक्स सुपर ले सकते हैं, जो कि नागार्जुन कंपनी की आती है। इन दोनों में से कि अलावा किसी और दवाई आपको नहीं लेना है, क्योंकि इसकी जो क्वालिटी होती है वो काफ़ी एक्यूरेट होती है और काफ़ी बढ़िया होती है। और आजकल हल्की कंपनी दवाई मार्केट में चल रही है वो आपको नहीं लेनी है। तो यहाँ पर आप हिटसेल ले सकते हैं जो कि सुमोटोमो कंपनी की आती है, या फिर आप यहाँ पर प्रोफेक्स सुपर ले, ले सकते हैं जो कि नागार्जुन कंपनी की यहाँ पर आती है। और दोनों आपको दो ग्राम पर लीटर पानी के हिसाब से यहाँ पर ये ले लेनी है। साथ में भैया देखिए, अगर साथ में यहाँ पर आपको इक्का और लाना पड़ेगा। देखिए, जो कि कृष्णा कंपनी का आता है इक्का एस डी एम ट्वेंटी बीस परसेंट एस पी। तो देखिए वो आपको क्यों लेना पड़ेगा वो भी मैं आपको बताता हूँ। अगर आप इक्का का यूज़ नहीं करते हैं तो आपके खेत की जो बाहक है, जो फ्लाई है, जो मक्खी है, वो आपके खेत से नहीं जाएगी, तो आपके खेत में तना छेदक फल कीट कंट्रोल नहीं होगा, क्योंकि फ्लाई फिर आएगी आपके खेत में, फिर वो अंडे देगी, इससे लार्वा निकलेगा, फिर यहाँ बच्चे उत्पन्न होंगे, आपके खेत में डालियाँ गिरने लगेंगी। तो किसी भी दवाई के साथ में ये नहीं करना आप प्रोफेक्स ऊपर अगर कोई भी दवाई लगाना है तो आपको एक का तो भैया कंपलसरी लगाना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप इस रोग की बहा को ख़त्म नहीं करोगे आपके खेत में तना छेदक या फल कीट कंट्रोल नहीं होगा, ये मेरा वादा। तो यहाँ पर आपको फ्लाई को ज़रूर कंट्रोल करना पड़ेगा, तो उसके लिए यहाँ पर आपको यूज़ करना इक्का का, जो कि कृषि रसायन एक्सपोर्ट कंपनी का आता, वो यहाँ पर आपको ले लेना है। उसके बाद देखिए भैया, आपको यहाँ पर अगर अच्छा रेट चाहते हैं तो आप सोचते हैं खेत में माल बढ़ा है, फ्लावरिंग बढ़ा है, तो साथ में आप साइन का टॉनिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि मैंने अपने वीडियो में दिखाई हुई है। तो साइन का टॉनिक ले सकते हैं आप दो एक एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से वो ले लीजिए।
और साथ में भैया स्टिकर का इस्तेमाल ज़रूर करना। देखिए स्टिकर का काम क्या होता है, स्टिकर का काम होता है दवाई को चिपकाने का। जब आपकी दवाई आपके प्लांट में बड़े तरीके से चिपक जाएगी तो यहाँ पर स्टिकर आपको अच्छा रेट देगा, बड़े रेट देगा और आपकी दवाई जो है वो चिपकने में क्या होगा, जो यहाँ पर तना कीट होता है उसके अंदर एंटर कर जाएगी और उसके मरने के चांस जो होते हैं काफ़ी काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर आपको स्टिकर का यूज़ ज़रूर करना है। दवाई का शेड्यूल देखिए, एक चीज़ ध्यान रखें, दवाई का जो शेड्यूल रखें वो आप हमेशा सुबह सुबह रखें, क्योंकि सुबह के समय टेम्परेचर कम होता है। गर्मी देखिए बेसिकली तना से फल कीट जो होता है गर्मी में काफ़ी दिक्कत करता है, इसलिए आप दवाई का शेड्यूल रखें और सुबह सुबह रखें। ऐसा नहीं कि अपने आपने पता चला दोपहर में स्प्रे कर दिया या फिर ग्यारह बारह बजे कर दिया, तो वो यहाँ पर आपको नहीं करना, आपको मॉर्निंग में ही स्प्रे करना है, जिससे कि खेतों के अंदर ओस होती है तो ओस के साथ दवाई मिलकर नीचे टपक जाती है और बढ़िया तरीके से प्लांट के हर हिस्से में पहुँच जाती है। और साथ ही सुबह सुबह टेम्परेचर भी कम होता है, इससे दवाई जो है काफ़ी अच्छी और एक्यूरेट यहाँ पर काम करती है। तो ये वो तीन दवाई हैं जिनका प्रयोग करके आप इस रोग से मुक्ति पा सकते हैं और काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। जैसे कि देखिए मैंने यहाँ पर आपको प्लांट दिखाया है, तो किस तरह का कोई रोग आपको किसी प्लांट के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। ऐसा नहीं एक प्लांट आप किसी प्लांट को भी देखते हैं यहाँ पर कोई रोग आपको देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पर आप फ्लावरिंग देख सकते हैं, फ्लावरिंग भी काफ़ी अच्छी है और यहाँ पर माल भी काफ़ी देखिए आना स्टार्ट यहाँ पर हो चुका है लगभग। तो देखिए ये इस्तेमाल करना, अगर इसके बाद भी आपके खेत में तना छेदा फल कीट नहीं जाए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं और इससे भी बढ़िया बेहतरीन दवाई के बारे में वीडियो लेकर आऊँगा अगर आप कमेंट करके मुझे बताते हैं तो। किसान भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो भाई को सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।